हेलो, वेलकम टू बाबा कंप्यूटर क्लासिज और आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जो हमने इससे पहली वीडियो बनाई थी हार्डवेर बेस पर तो उस हार्डवेर में हमने चाहिका सीखा तो आज उसी बेस पर हम कोश्चन लगाएंगे ठीक हैं तो चलिए स् अधाला हमारा कोशल आता है एनुफिज कल कंपोनेट ओफ और सीस्ट्रांब हैं काहा है इन most vital part of a personal computer is called कि जो हमारा system unit का सबसे ज्यादा part contain करके रखता है वो कौन सी ऐसे जो हमारी equipment है डिवाइस है वो हमारी देखो जो motherboard होता है mainly जो पूरा working base होता है वो motherboard के उपर ही depend करता है क्योंकि motherboard के उपर ही हमारा RAM, ROM, प्रोसेसर इस सब चीजे हमारा motherboard पर होता है तो हमारा answer रहेगा motherboard ठीक है तो इस चीज का ध्यान रखना सबसे ज्यादा चीजे जो है वो पार्ट है वो motherboard के उपर ही hardware के internal hardware के पाई जाते हैं ठीक है और motherboard consist of क्या क्या चीजे consist रखता है control unit जो हमारी processing की वो होती है वो भी सारी की सारी motherboard पर होती है basic input output system BIOS जिसको बोलते हैं वो भी हमारे motherboard पर होती है expansion slot जो हम उसके जो भी devices को attach करने के लिए जो हमारे slot होते हैं और basic input output जो buses हैं हमारे और उनको attach करने के slot होते हो सारे के सारे जो हैं हमारे motherboard पर होते हैं तो हमारा answer रहेगा all of the above next question है which of the following is considered as the brain of the computer जो computer का brain क्या कहलाता है कौन सा देखिए brain क्या है जो पूरा का पूरा input और output और फिर processing उस पूरे system को control करके रखता हैं तो वो है हमारा central processing unit ठीक है CPU next है हमारा which of the following is not a type of mouse देखिए यहां दिया हुआ है not a type of mouse not control invasive mouse का type नहीं है अब mouse का type कौन सा नहीं है wireless mouse देखने को मिलते हैं हमको optical mouse देखने को मिलते हैं जिसके नीचे वो red light होती है वो optical mouse ही कहलाती है अगर आपने hardware की वीडियो देखिए तो उसमें बता रख है एक एक को अच्छे से explain कर रख है mechanical mouse हमारे जो starting हम यूज करते हैं उसमें rubber ball होती है उसके अंदर और next है हमारा electro mechanical mouse तो electro mechanical mouse हमने नहीं यूज किया है तो वो नहीं होता है next है हमारा which of the key are also known as modifier की modifier की जो दूसरी की के साथ use होकर की हमारा help करती है जैसे shortcut की में हम control plus s save करने के लिए shift दबा के हम जो use करते हैं shift दबा के किसी capital करना है या ठीक है तो alt को भी हम use करते है अल्ट कंट्रोल अल्ट f4 तो exit करने के लिए तो इस तरह से जो की है यह तीनों की तीनों हमारी modifier की है ठीक है तो all of the above answer होगा next है हमारा which of the following is not hardware इनमें hardware कौन सा नहीं है अगर देखा जाए तो monitor monitor हमारा क्या करता है display देता है तो as a output तो यह हमारा इसको touch कर सकते हैं यह hardware हो गया प्रिंटर को touch कर सकते हैं hardware हो गया mouse को भी touch कर सकते है यह hardware हो गया लेकिन Java code touch नहीं कर सकते , इसको अंडर app programming language होती है यह ज़ेश्टा instruction होती है command होती है तो that is motor hardware so the answer is a java okay because the question is following is not hardware next question is a device that allows entering data and instruction into a computer system is called देखो वो device कुन सी है जो हमको allow करती है data का मतलब जो हमारी information है या हमारी command है जो हम computer के अंदर enter करने का हमारा help करती है वो हमारी कौन सी है interaction नहीं होती terminal नहीं होता communication भी नहीं होता वो हमारी input device है जो हमारी help करती है allow करती है जिसके through हम कोई भी इंस्ट्रक्शन कोई भी इन्पूट कंप्यूटर के अंदर भेज सकते हैं which of the following is not device इन्पूट डिवाइस तो इन्पूट डिवाइस कौन सी है देखे प्रोजेक्टर से हमको डिस्प्ले देखने को मिल रहा है मतलब आउपूट प्रेंटर से भी हमको आउट्पूट मिल रही है as a printed form मोनीटर से भी हमको डिस्प्ले पर इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रही है तो माउस से हमको कोई बाहर इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती है तो माउस जो है पॉइंटिंग का काम करता है क्लिक करने का काम करता है, इंपुट देने का काम करता है, तो हमारा answer क्या रहेगा, भी mouse, next है हमारा, which of the following is not an input device, input device कौन सी नहीं है, देखे कौन सी input device नहीं है, mouse हमारी input device है, keyboard से भी हम input देते हैं, scanner से भी जो भी data को scan करके, वो computer में save करता है, as a input device हो गया, तो printer से हम कोई भी input नहीं देते हैं, printer से हमको output मिलती है, printed form में, तो हमारा answer रहेगा, d printer, next है हमारा, which of the following are example of pointing device, की कौन सा, हमारा जो है, pointing device का example है, pointing device क्या, जैसे mouse हमारा pointing device होते हैं, अगर आपने पढ़ा है, hardware की वीडियों, उसमें बदा रखा है, कि mouse जो है, pointing device है, trackball pointing device होती ह और joystick है, वो game में use करते हैं, mouse के place पर ही use करते हैं, joystick pointing करने के लिए, light pen का भी pointing करने के लिए ही use किया जाता है, जो हमारी touch screen होती है, उस पर हम click करते हैं, वो as a pointing के लिए ही usable होती है, तो इसका answer हमारा all of the above answer रहेगा, तो आज की वीडियों में ये question आपको कैसे लगे, उसके ल और next वीडियो में हम बात करने वाले हैं, software ways question के, ठीक है, तो बना रहे हैं हमारे साथ, तब तक के लिए good bye